हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। अगर आपका भी अकाउंट Bank of baroda में है और आप बिना नेट बैंकिंग का यूज़ किए अपने Bank of baroda के अकाउंट में अपने mobile number को अपडेट या फिर change करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप बिना नेट बैंकिंग का इस्तेमाल किए सिर्फ एक एप्लीकेशन form को फिल करके Bank of baroda में अपने mobile number को change या फिर अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Bank of baroda में अपने mobile number को अपडेट या फिर change करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं, या तो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन। ऑनलाइन आप नेट बैंकिंग के माध्यम से अपने Bank of baroda के अकाउंट में mobile number को अपडेट या फिर change कर सकते हैं। उसके लिए आपको कहीं पे भी विजिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि नेट बैंकिंग का इस्तेमाल नहीं करते हैं या फिर उनको नेट बैंकिंग यूज़ नहीं करना आता है। तो ऐसे में एक एप्लीकेशन form को फिल करके आप अपने Bank of baroda के अकाउंट में mobile number को अपडेट या फिर change कर सकते हैं। आपको गूगल पे सर्च करना है Bank of Baroda mobile number change form, तो आपको फर्स्ट नंबर पर एक लिंक मिलेगा जिस पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन form को ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको ये form प्रोवाइड करवा दूंगा। अब इस form को आपको फिल किस तरीके से करना है, सबसे पहले आपको फर्स्ट कॉलम में अपना अकाउंट नंबर फिल करना है। अकाउंट नंबर देने के बाद यहाँ पे जिस भी ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का नेम यहाँ पे आप देंगे। कस्टमर का नेम यहाँ पे आपको एंटर करना है। नेम और सरनेम के बीच में आपको एक बॉक्स खाली छोड़ देना है। कैपिटल लेटर में ये सभी चीज़ें आप फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना mobile number फिल करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको प्लस नाइन वन जो कि इंडिया का कोड है वो यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे ये जो बॉक्स दिए गए हैं इसमें अपना mobile number एंटर करना है। अगर आपके पास कोई लैंडलाइन नंबर है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं या फिर इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी एक ईमेल आईडी देनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस के सेक्शन में आना है जिसमें आप अपना हाउस नंबर और फ्लैट नंबर यहाँ पे फिल करेंगे। अपना रोड, बिल्डिंग, कॉलोनी, लोकेलिटी या फिर एरिया, ये सभी चीज़ें यहाँ पे आपको दिए गए बॉक्सेस में फिल करनी है। उसके बाद अपना लैंडमार्क यहाँ पे लिखेंगे, अपनी सिटी को यहाँ पे लिखेंगे, आपके एरिया का जो भी पिन कोड हो वो यहाँ पे आपको दे देना है। उसके बाद जो भी आपकी स्टेट हो यहाँ पे फिल करेंगे। अपनी कंट्री में यहाँ पे आपको इंडिया लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है ट्रांजेक्शन अलर्ट्स ऑन मोबाइल, तो यहाँ पे आपको येस के ऑप्शन पे टिक लगा देना है। इसी तरीके से information on bank product and services by email and और mobile number, तो यहाँ पे भी आपको येस के ऑप्शन पे टिक लगा देना है। लास्ट में आपको यहाँ पे दिए गए बॉक्स में अपने सिग्नेचर करने हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको राइट साइड में अपनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी है, जैसे कि अपनी डेट ऑफ बर्थ। अपनी डेट ऑफ बर्थ में सबसे पहले डे, मंथ और ईयर यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद आपको अपनी एनुअल इनकम लिखनी है। जितनी भी आपकी सालाना इनकम है दिए गए बॉक्सेस में से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। अगर आप तीन लाख रुपए सालाना तक कमाते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पे आप टिक लगा देंगे।
इसी तरीके से यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अपना पैन नंबर एंटर करेंगे, अपना ऑक्यूपेशन यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। आप क्या काम करते हैं, business, self employed, professional, CA, doctor, lawyer, या फिर अगर दी गई कैटेगरी में यहाँ पे आपका ऑक्यूपेशन नहीं है या फिर आप कोई भी काम नहीं करते हैं तो यहाँ पे आप अदर के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अदर के ऑप्शन पे आपको टिक लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शनल इन्फॉर्मेशन में जो डिटेल आपसे मांगी जा रही है इसको आप फिल कर भी सकते हैं या फिर इसको आप खाली भी छोड़ सकते हैं, ये ऑप्शनल है। नीचे ये जो कॉलम दिए गए हैं ये ऑफिस यूज़ के लिए है, इसको भी आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको यहीं तक अपनी डिटेल फिल करनी है। उसके बाद इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में अपने आधार कार्ड की एक कॉपी आप अटैच करेंगे और जो भी आपकी Bank of baroda की नियर बाय ब्रांच है, इस भी ब्रांच में आपका अकाउंट है, वहाँ पे आपको फिजिकली विजिट करना है, जाना है और वहाँ पे जाके आपको इस फॉर्म को सबमिट कर देना है और उसके बाद आपको सात दिन का वेट कर लेना है। छः से सात दिन के अंदर आपके Bank of baroda के अकाउंट में आपका mobile number अपडेट कर दिया जाएगा। आपके दिए गए mobile number पे भी आपको मैसेज कर दिया जाएगा जैसे ही आपका mobile number अपडेट होगा। और इस प्रोसेस के लिए आपको नेट बैंकिंग को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करना नहीं आता है तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके Bank of baroda के अकाउंट में अपने mobile number को अपडेट या फिर change कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप Bank of baroda में ऑफलाइन ही एक एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके अपने mobile number को अपडेट या फिर change कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो, ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो comment सेक्शन में जाके आप जरूर लिखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।